आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
दिए गए प्रश्न में पूछा गया है कि प्रकाश विद्युत प्रभाव के संदर्भ में निरोधी विभव का अर्थ हमें समझाना है, जहाँ निरोधी विभव का मान उत्सर्जक पदार्थ की प्रकृति पर किस प्रकार निर्भर करता है, इसकी तुलना हमें प्रश्न में करनी है। अब यदि हम इसे समझें तो प्रकाश विद्युत प्रभाव को सबसे पहले हम समझते हैं। प्रकाश विद्युत प्रभाव कि प्रकाश विद्युत प्रभाव होता क्या है, किस प्रकार यह कार्य करता है। प्रकाश विद्युत प्रभाव के अंतर्गत हमने दो प्लेट बना रखा है, एक प्लेट जिसे हम एनोड से प्रदर्शित करें और एक प्लेट जिसे हम कैथोड से प्रेषित करें। उनके बीच स्पष्ट रूप से हमने एक परिपथ बना रखा है, जहां परिपथ के अंदर हमने पहली प्लेट को कैथोड से और दूसरी प्लेट को एनोड से व्यक्त किया है। एनोड पर चूंकि धनावेश होता है, हम यह जानते हैं, और कैथोड की प्लेट ऋणात्मक, कैथोड की प्लेट जिसमें मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या अधिक होती है, इलेक्ट्रॉन के रूप में हम जानते हैं। जब एक निश्चित प्रकाश की मात्रा निश्चित ऊर्जा के रूप में उस पर आपतित होती है, इस प्रकार हमने प्रकाश की ऊर्जा या प्रकाश को आपतन को बताया है। प्रकाश की ऊर्जा आपतित होते हुए जिसकी ऊर्जा का कुल मान हम ई से व्यक्त करते हैं, जिसे एच न्यू एक निश्चित आवृत्ति के अनुसार उसकी ऊर्जा को बताया जाता है, जहां एच का मान प्लांक नियतांक से प्रदर्शित होता है। अब इस प्रकार की ऊर्जा जब कैथोड पर आपतित होती है, तब इस पर जो कुल ऊर्जा है ई एच न्यू से प्रदर्शित होती है। अब चूंकि किसी धातु की धातु की प्लेट के लिए हमने कैथोड की प्लेट ली है, जहां उसके कार्यफलन को, कार्यफलन अर्थात इलेक्ट्रॉन के लिए, इलेक्ट्रॉन के उत्सर्जन के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा या ऊर्जा की मात्रा को हम कार्यफलन से प्रदर्शित करते हैं, जिसका मान एच नॉट न्यू से प्रदर्शित होता है, जिसे हम इस आवृत्ति को देहली आवृत्ति कहते हैं। इससे नीचे की आवृत्ति पर प्रकाश आ, प्रकाश फोटॉन का अर्थात उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन संभव नहीं है। इस प्रकार यह उसके कार्यफलन पर निर्भर करता है। और चूंकि प्रकाश की आपतित ऊर्जा इस पर टकराई, इससे इलेक्ट्रॉनों को ऊर्जा मिली, इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित हुए अपनी कार्यफलन के अनुसार और यहाँ से वह सतह पर आए। सतह पर आने के पश्चात इसकी बची ऊर्जा की मात्रा, जो वह उस ऊर्जा की मात्रा को पा करके यहाँ से निकलने लगते हैं निकलने लगते हैं। चूंकि इलेक्ट्रॉनों को एक गतिज ऊर्जा मिलती है, गतिज ऊर्जा प्राप्त करने के बाद वह एक स्थान से दूसरे स्थान, इलेक्ट्रॉन यहाँ पर एनोड पर धनावेश होने के कारण यहाँ से निकलने लगते हैं। धनावेश होने के कारण एनोड पर टकरा करके जब इलेक्ट्-, जब इलेक्ट्रॉन वहाँ पर संग्राहक प्लेट एनोड द्वारा ग्रहण कर ली जाती है, तब यहाँ से इलेक्ट्रॉनों का आगमन यहाँ पर होने लगता है। चूँकि यहाँ पर हमने विभव के रूप में यहाँ पर धन विभव एनोड के साथ जुड़ा हुआ है और कैथोड के साथ ऋण विभव को एक विभव को जोड़ा हुआ है। अब चूंकि यहाँ से इलेक्ट्रॉनों के आने के पश्चात परिपथ पूर्ण होगा और धारा का मान बहने लगेगा इलेक्ट्रॉन की दिशा की विपरीत दिशा पर।
धारा के बहने से धारा इस प्रकार की बहने लगती है। अब चूँकि एक काम हम करते जाएँ, इस विभव को, विभव के ध्रुवण को बदलें और ध्रुवण के विभव को बदलते हुए हम यहाँ पर ऋणात्मक विभव और यहाँ पर उल्टा धनात्मक विभव लगा दें। इस प्रकार एक स्थिति पर ऋणात्मक विभव और एक स्थिति पर धनात्मक विभव जो हमने अब उसे उल्टा कर दिया है या विपरीत कर दिया है। इस प्रकार हम एनोड को अब जो ऋण, ऋणात्मक विभव है उससे उसकी ऋणात्मकता हम बढ़ाते जा रहे हैं, अर्थात उसे इलेक्ट्रॉन देते जा रहे हैं। इलेक्ट्रॉन देते हुए विभव को बढ़ाकर हमने धन को ऋण से, प्रत्येक धन को ऋण और इतनी इलेक्ट्रॉन या इतना ऋणात्मक आवेश हमने दे दिया कि अब वह कुल रूप से उदासीन, अर्थात उसमें आवेश का मान अब शून्य हो गया है। चूँकि आवेश का मान शून्य हो गया है, इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होकर भी गतिज ऊर्जा पाकर भी वहाँ पर आकर्षित नहीं हो पाएँगे। आकर्षित नहीं होने से यहाँ पर परिपथ पूर्ण नहीं हो पाएगा और इलेक्ट्रॉन एनोड की तरफ़ नहीं आ पाएँगे, जिससे एनोड की तरफ़ न आने से परिपथ पूर्ण न होने से धारा का मान इस प्रकार शून्य होगा। तब हम कह सकते हैं कि विभव के विभव कि उस ऋणात्मक मान को, जिसके कारण धारा का मान शून्य हो जाता है, आई का मान शून्य हो जाता है, हम उसे निरोधी विभव कहते हैं। निरोधी विभव तो हमने जान लिया, अब निरोधी विभव के मान को हम वी नॉट से यदि प्रदर्शित करते हैं, अर्थात विभव का मान वी नॉट है। अब चूँकि प्रकाश की आपतित ऊर्जा तो आएगी उस पर, और वह कार्यफलन के अनुसार इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन तो हो जाएगा, परंतु एक निरोधी विभव के कारण वह एक निरोधी विभव के कारण उनमें जो गतिज ऊर्जा है वह नहीं आ पाएगी। चूँकि इलेक्ट्रॉन यहाँ पर होंगे, उनको गतिज ऊर्जा प्राप्त होने के पश्चात भी वह धना, धनावेश पे नहीं आ पाते हैं क्योंकि विभव का मान शून्य होता है। तब उसकी ऊर्जा को हम किस प्रकार ले सकते हैं? इलेक्ट्रॉनों का उस विभव के रूप में। इसे हम प्रदर्शित करते हैं ई वी नॉट से। यह उस निरोधी विभव की ऊर्जा है जो उसके गतिज ऊर्जा को प्रभावित करती है, अर्थात वह उसके गतिज ऊर्जा के बराबर होती है। गतिज ऊर्जा के रूप में हम इसे के ई अर्थात एक अनुपात दो एम वी अधिकतम वर्ग के रूप में हमने लिया हुआ है। चूँकि हम तो देख लिए कि इसकी ऊर्जा जो है निरोधी विभव का मान या निरोधी विभव की ऊर्जा इसकी गतिज ऊर्जा पर निर्भर करती है। आइंस्टीन ने एक समीकरण दिया था। आइंस्टीन के समीकरण के अनुसार आइंस्टीन ने प्रकाश विद्युत प्रभाव के अंतर्गत आइंस्टीन की ऊर्जा को हम किस प्रकार लिख सकते हैं, उन्होंने बताया कि आपतित ऊर्जा है एच न्यू से, कार्यफलन के अनुसार उसका मान एच न्यू नॉट और इस पर उनकी गतिज ऊर्जा एक अनुपात दो एम वी वर्ग से प्रदर्शित होगी, जिसका मान अधिकतम के रूप में हमने लिया हुआ है। अब चूँकि यहाँ पर अधिकतम जो प्राप्त ऊर्जा है उसे एच न्यू से प्रदर्शित करें, इसे हम कार्यफलन से प्रदर्शित करें और गतिज ऊर्जा को चूँकि हमने इस समीकरण से प्राप्त किया है वह इलेक्ट्रॉनों के उस ऋणात्मक विभव के मान के बराबर होगी।
अब चूँकि प्रश्न में यह पूछा गया है कि निरोधी विभव का मान उत्सर्जक पदार्थ की प्रकृति, उत्सर्जक पदार्थ की प्रकृति किस पर निर्भर करती है? उसके कार्यफलन पर। कार्यफलन पर, जो हम समीकरण से देख रहे हैं। चूँकि कार्यफलन इसे हम प्रदर्शित करते हैं और निरोधी विभव का मान इस प्रकार से प्रदर्शित होता है। तब हम इसके एक नियत मान के लिए देखें, अर्थात ऊर्जा के एक नियत मान के लिए। ऊर्जा के नियत मान को किस प्रकार हम देख सकते हैं कि ऊर्जा का मान तो नियत है। अब यदि निरोधी विभव का मान हम बढ़ाते जाते हैं तो एक ऊर्जा के एक निश्चित मान के लिए इसका मान अर्थात कार्यफलन का मान कम होगा। अर्थात निरोधी विभव के बढ़ा देने से हम देख रहे हैं निरोधी विभव और इन पर किस प्रकार की प्रकृति है। निरोधी विभव के मान बढ़ जाने से पदार्थ में इलेक्ट्रॉनों की उत्सर्जकता कम होती है। इसी प्रकार निरोधी विभव के कम हो जाने से उत्सर्जक पदार्थ की प्रकृति पर या इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन अधिक होने लगता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि निरोधी विभव के अधिक मान, निरोधी विभव जिसे हम वी नॉट से प्रेषित करें, उसके अधिक मान के लिए इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन कम होगा और इसी प्रकार निरोधी विभव के कम मान के लिए इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन अधिक होता है। यही प्रश्न पूछा गया था। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।